हुआ है है हलो गाइज गूर्णिंग कैसे हैं सब लोग आपके लिए वेलकम बैक अगें तो आवर यूट्यूब चैनल इडियूचम लाइव क्लाशिस मॉर्णिक से अपना दय वोकेबलरी होता है अपना दय हिंदू से ठीक है उसमें कुछ अच्छे वर्ट्स लेकिया तो हम हम आपके लिए आपके लिए सेशन बहुत हेल्पूल होगा क्योंकि इंग्लिस कॉम्प्रेंशन या फिर वोकेबलरी जापके वन वर्ड सब्स्ट्यूशन है वो किसी ने किसी एक्जाम में आपको देखने को मिलते हैं तो शाट करता हम आज का सेशन पहला वर अपने पास आपके पास इंसीडेंस होता है पहले का कोई आपके पास इंसीडेंस होता है पहले को गटना होती है उसको समझ के आप बताते हैं कि आगे क्या होगा तो पहले की कटना हों बोलते हैं ौवर्चर और आपके पहले बात या नाउन है ठीक है देख है उसके सिनोणिमा आपको पास क्या है एडवांस आपको पास अप्रोच पिर आपका प्रिलूड अच्छा वह बिंदे पहले पहले किस्ताइब आपने इस होते हैं फ्रसक्राइब कर लेना उसको सेकेंद मॉनोपली यह आपका नाउन है मोनोपली आपको बता होगा सिंपल वर्ड है लेकिन फिल भी इसको डिसक्स करना इंपोर्डन्ट है लो कोई भी बात करें तो पहली बात है नाउन की रूप में कैसे यूज़ होगा अब मतलब कि इस दर बायर्स बट उनली वन सेलर एक ऐसा मार्केट एक साब जसा बाजाब जाबि बहुत सारे बायर्स होते हैं बायर्स मतलब खरीदने वाले बट कि इतने होते हैं सिर्फ और सिल्फ एक मतलब क्या कि उसका इसका दिंदricht को वह बेंद रुपर उसका एक अद होता है इसका मतलब एभी हो गया कि exclusive control और possession of something मतलब कि किसी जीद पर हो जादा control या फिर उसका अपने पास रखना जिसको काला वाजरी बोलते हैं मतलब काला वाजरी क्या होती है अपको बता है जिसमें कोई परसन अपने इकटी से अपने अगें हो जाएंगे बात करतें थार्ड वर्ड यह अप्रिहेंशन नावन है ठीक है लेकिन की कि दो या ती मिनिंग आपके अलग अलग होंगे और काफी सारा वेतलों को मिलेगा कि वह अलग-डग कितनी अलग है पहले बात तो ऐसे होता है कि कि चीज का किसी चीज के बारे मैं सोच कर कि वो कैसे होगा थोड़ा एंड एंटिसिपेट करना कि हां ऐसे हो तो उसों डरना थ्ट सा वैर्फुल एक्स्टेशन और ए सोचना कि वह जो सकती है तो सब थोड़ा डरनना उसको बहते हैं आप प्रियंटिंग अपरियेंट क्या होता है अलग से आप सब्सट्रव की मालोग आप। आप प्रियाफ पढ़ते हैं तो कॉम्प्रियंट का मतलब क्या होता है एक जिसके आर्थ को समझना अब वैसा ही सिमलर आपका अप्रियांड हो यहां फिर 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 किवत त्कम करतें में उसको पकडते हैं इसको नब right याँ पीजिस का विनिंग चेंज है यहाँ फिर से चेंज है उर्यामिए फिर से चेंज है तो इसके तीन मिनिंग हैं अलग है कौन सा कहां कैसे यूज़ करना है आप इसको देख के चलें अप्रियंट चिंद अच्छा वर्ड़ था इसको आप आप याद रखें इसको और आरे कि सित को डोडियस करते हैं मालों दोड़ज की बात करें इन्डिया इल्भांगदेस उनके इनके रिडुर्स प्रेशिस कर सकते हैं अपने relations को जो अपना cordial relations होते हैं आपके जो अच्छे संबंध होते हैं उनको आप फिर से अच्छा बना सकते हो ठीक है तो उनको re-establish करना ठीक है या फिर समझोता reconciliation होता है जैसे कोई मन मुटा हो तो समझोता हो जाएगा agreement हो जाएगा किसी काम के बीच में अथोड़ा तो किसी काम को नहीं होने देना इसका मतलब हो जाएगा कि क्टिक कर रहे हो तो गया करें हो अन जहीं को आनकोट कर देना तो समय देंस्कर करें तरह लोट है कि झाल रिख लłęुक सभी अच्छान जालएऔ कर देना इमट्टिक इसको क्षार्ण 89 उसको confused कर देना उसको प्रेशानी में डालना इसका मतलब हो जाएगा you are you are throwing a spanner in someone's works ठीक है बात करते हैं नेक्स वर्ड की यह आपका है apartheid क्या वोलेंगे इसको इसको इसका noun part of speech क्या noun है आप ऐसे याद कर सकते हो कि देखो इसमें वर्ड आ रहा है देखो मेरा तो कि किसी person को अलग किया जाएगा उसकी community से बिल्कुल एक ऐसी नीती जिसके कारण से आप किसी person को उसके रंग की कारण आप उसके जैसे बोलते हैं कि यह ब्लैक है ब्लैक पर्सन है या फिर वाइट है तो उसको उसके रंग के अदार पर अलग कर देना उसको बोला जाएगा apartheid aggressive niti यानि रंग बेज नीती बोलते हैं apartheid को that means a social policy और racial segregation involving political and economic and legal discrimination against people who are not whites the former official policy in South Africa जो लोग white नहीं है that means brown हो सकते हैं आपके black हो सकते हैं उनको कहीं भी अपनी एक तरह से political and economic and legal discriminate करना उसको उनको अलग रखना अलग रखना कि यार यह तो बिल्कुल अलग है black people हैं पता नहीं कैसे हैं आप इंप्योर हो सकते हैं तो ऐसी को निती होती है social policy होते है उसको बोलते है अपार्थाइड की निती ठीक है आपने इसको बारे में पढ़ा भी होगा वह तो वहां पर जाए परसे हुए एक्च्वल में साउथ अफ्रीका की परसन ब्लेक ही है तो वहां पर जो वाइट लोग गए उन्होंने साउथ अफ्रीका को जो ब्लेक परसन थे उनको रंग भेदी की निती का सिकार बनाया तो एक official policy चल दी थी पहले जब आपका लग की किसी की मलोग की मञ फेम होती है उसी प्रसिद्य होती है प्रसिद्य को ऋक्रेथा लगाना हना न ही और कि ओरμο यहाघ देखना है तो नहीं काम कर रहा है एसे मेंक डर्टी और स्पोर्टी किसी चीज़ को डर्टी कर देना उसको स्पोर्ट यह धब्बेदार कर देना एज भाई एक्सपोज़र टू एर मलकी आप किसी भी तरी कैसे कर सकते हैं इस चीज को अपन वेंग के रूप में भी चुशकर सकते हैं मेटाफ़र को मतला होता है कि थोड़ा सा वेंग की प्रिहास करना है शोब बहुत है सार्कार्जम करना ना किसी परसन पर फाल्स चार्ज लगा देना उस पर आरूप लगा देना मेरिस होता है है जिसका इन जिसकी प्रवर्ति अच्छी नहीं होती है मेलिसे इंटेंट यानि कूप प्रवर्ति से किसी पर फाल्स चार्ज लगा देना इस सली अटेक्ट गुड्ड नेप एंड रेप्यूटेशन ऑफ संबन किसी के इज़त पे मलगी एक तरह से अटेक करना या फिर उसको गंदा कर देना ऐसे मैंकिलट हो जाया गंदा कर देना टेंट भी इसका टेंट होता है जिसे बात करें कि मालों कोई परसन है ठीक है मोगा वह आपको साथ दोखा कर रहा है तो आप उसको बोल सकते हो टेंटेर परसन की वो अच्छा निये दिल से तो यहां पर कहींगे वही ब्लिप ब्लिप इसका मतला होता है कि एक माइनर सोख एक चोटा सा उतार चड़ाव और मिनिंगलेस इंटरप्शन आपको परिशान कर रहा है लेकिन मिनिंगलेस है उसको बलते हैं प्लिप चैंज स्टेट अब्रप्ट ली अपनी अवस्था को बहुत जली से से चेंज करना सच एज बिट्वीट ओफ एंड ओन और डार एंड लाइट कोई चीज मालवा आपके पास स्वीच है आप उसको ओन करते हो और फोन करते हो कंट्रेस करते जाते हैं अब्रप्ट करते जाते हैं यह बलिपिंग और डार के अंदर एक तरसे आप बोल सकते हैं कि और यह बिट्ट इको होती है बर्ति धावनी होती है तो डिस्प्ले होती है किस चीज को शोग करने के लिए दपर पजीचन और रिफ्लेक्टिंग स सर्फीस रडार करते हैं अब को बता है तुक्छ सी अच्छी तरीके से फास्ट मनाया जा सकता है और दो नोटिकल एक तर online that holds an object in place यानि एक ऐसी लाइन जो कि अपने आपने एक प्रसे object को बढ़ कर रखती है या फिर secure in और as if in a birth और डॉक आपने पतंव होंगा कि जो नाव होती उसके रसी होती है ठीक हैaldo को तो कहीं के आपको बता is to achieve something at all cost किसी भी कीमत पे मुझे वो चीछ चाहिए उसको उसके लिए determination रखना that is hell bent होना intent bent determined set dead set insistent fixed result or settled are the synonyms of hell bent ठीक है तो देखो आज के सारे वर्ड्स थे टॉप 10 वर्ड्स थे आज के आपको समझ में आयोंगे और देखो वीडियो को as में आपको सेर करना दोस्तों को बताना है जिनकी वोकेबली आपको लगता है कि उनकी वोकेबली वीक है प्लीज वीडियो को subscribe करें और चनल को subscribe करें ठीक है और जो अपना बेल आइक उसको प्रेस करना ना बूलें ताकि जैसे कि नेक्स्ट मोर्निम आपको वीडियो आता है तो आपको उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिलें ठीक है तब तक लिए ओल दिबेस्ट गुडबाई बी एपी और टेक केर